हेलो फ्रेंड्स, मैं कामिनी आप सभी का स्वागत करती हूँ kamini official में। तो गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह सुबह देखिए बाबू मेरे गोद में है और बाबू को रात में ही Fever आ गई, तो पूरे रात ये नहीं सोया है और मैं और मम्मी भी नहीं सोई हूँ क्योंकि बाबू बहुत रात में रो रहा था और इस वजह से नींद ही नहीं आई हम लोग को। मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी, लेकिन मुझे लगा ठंड की वजह से इसे Fever आ गई। तो सुबह में इसे हीटर के पास नीचे लेकर के आए और फिर लहसुन और तेल मम्मी गरम की मालिश करने के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा ठंड है, बिल्कुल भी धूप नहीं निकल रही है। तो हीटर के पास इसका कपड़ा निकाल करके फिर लहसुन तेल से अच्छे से मम्मी मालिश की और सुबह होने के बाद ही मैं इसे डॉक्टर के पास लेके जाऊंगी और दवा भी बाबू के लिए लेके आना है। मेरे पास अभी थर्मामीटर भी नहीं है कि Fever मैं चेक करती, लेकिन बॉडी पूरा हीट है बाबू का। मम्मी तो मालिश कर दी इसे, लेकिन ये वीडियो मैं संडे को रिकॉर्ड की थी, लेकिन हमारे पास इस बीच में टाइम नहीं था अपलोड करने के लिए क्योंकि बाबू का तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं था। अभी बाबू पहले से काफ़ी अच्छा है और संडे के दिन हमारे रूम का पेंट भी होना था, तो हम अपने बेडरूम से दूसरे रूम, रूम में शिफ्ट हो गए। पूरा रूम खाली करना पड़ा, बहुत सारा काम भी इस दिन था, लेकिन संडे को स्कूल तो ऑफ था तो हम रूम पर ही थे। और फिर मैं चाय बनाने के लिए आ गई क्योंकि आज दी बोली थी रूम पेंट करवा देते हैं। यहाँ मैं दो रूम ली हूँ क्योंकि घर से कोई आ जाए तो एक रूम हमारे पास एक्स्ट्रा है। फिर मैं दस बजे आज ब्रश की और फिर मम्मी और मैं चाय और बिस्किट खाई। वैसे तो मैं चाय पीती नहीं, लेकिन आज सर बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा था मेरा। फिर मैं डॉक्टर के पास गई, वहाँ से दवा लेके आई, बाबू का फिर Fever चेक की और दवा पिलाई तो बाबू सो गया। फिर मैं किचन आ गई अपने, वहाँ मैं सब्जी बनाई और चावल के आटे में आलू भर के मैं कचौड़ी छानी। वैसे तो कुछ खाने का मन नहीं कर रहा था, बाबू को ठीक नहीं देख रही थी तो, लेकिन मम्मी है इसलिए मैं बनाई। अगर मैं अकेली होती तो सच बताऊँ तो मैं आज कुछ बना भी नहीं पाती, लेकिन मम्मी है तो मैं खाना बनाई। बाबी, बाबू इस टाइम सो रहा था, तब तक मैं और मम्मी खाना भी खा लिए। और देखिए बाबू नीचे में बिल्कुल भी आज नहीं रह रहा है, बस मैं मुझे तो छोड़ ही नहीं रहा है जब तक जगह रहता है। मैं जैसे ही यहाँ से हटती हूँ ये रोने लगता है, तो पूरे दिन मेरे ही पास था ये और मुझे बिल्कुल भी आज अच्छा नहीं लग रहा था। लेकिन ये संडे का वीडियो है, अभी बाबू बिल्कुल भी ठीक है। नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें आप देखिएगा बाबू अच्छा हो गया है, इसीलिए मैं इस बीच में वीडियो नहीं अपलोड कर रही थी दोस्तों।